बेन स्टोक्स के आने से फर्क पड़ेगा हलकी आज एक ओवर किया पांच रंड बनाए लेकिन उनके आने से माहौल, मूड और मोमेंटम सब कुछ बन गया राजसान रॉयल्स के लिए और इस रिव्यू में माहौल, मूड और मोमेंटम बनाने के लिए मेरे साथ आकास चोगा आकाश, राजसान रॉयल्स के लिए तीसरी जी, हाइदराबाद के लिए चौत हार और इस पांच पॉइंट बाले रिव्यू का पहला पॉइंट राहूल देवडिया की बात कैसे ना करें अठाइस गिंदों में पैताले सुरान, चार चौके, दो चक्किया और उन्होंने विपक्ष के सबसे मुख्य हत्यार को नाकाम कर दिया अंडर प्रेशर राशिद खान को रिवर्स फीप लगा रहे हैं वो जो शार्जा में किंग्स इरवन के खिलाफ किया था तुक्का तो बिल्कुल नहीं लगा आज जो हुआ उसके बात बिल्कुल तुक्का नहीं लगा और एक बात यहां पर कहना जरूरी है कि क्या आप मेर दिफिकल्ट होता है लेकि सबसे मुश्किल काम किया होता है जब आप अंत में बैटिंग करने जाएं कि आपकी जो थिंकिंग है वो कितनी क्लटर्ड है वो कितना अप अंडर प्रेशर काम होके सही डिसीजन ले सकते हैं उन्होंने बताया है कि उनको फरक नहीं बढ़ रहा आप खेल रहे थे टटे हुए थे और यहां पर तो खेल मैच विनिंग हैंड उन्होंने खेला ही तो रहुल तवर्टिया मतलब कहते है हारी बाजी को जो जीत जाए उसको आजकल रहुल ही कहते हैं बाजी करते थे तो पहले कहां करते दे हैं क्या बाद है आरे इस रिविव का पॉइंट नमबर टू और रादस्तान का हीरो नमबर टू रायन पराग जिन्होंने आज बाजी बल्ले बाजी करने आए जब उतापा आउटवे स्कोर था 63 पर चार उनका इंडिविजू स्कोर इंडी एंड 26 गेंवे बायालिस रंड दो तो उनसे मैंने बाद भी की है उसकी बीच मैंना यह कम अक्रॉस वरी पॉजिटिव कॉंडेंट काई उनको यह भी पता है कि जहां से मैं आता हो मुझे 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 कम मिलेंगे लेकिन उन मुझे बुनाना है और अगर उनके दृष्टी कौन से सोचिए तो पहले वो खे करते जोनोंने किया क्योंकि उन्होंने चुक्राइब भागे शाथी रहे कि प्रिम गर गर चूटते नहीं है बहुत कमाल के फिल्टर है उन्होंने थोड़ा सा ओवरां कर गए बहुत नहीं पगड़ पाए और यह मैस्पकड़ के ले गए रियान पराग यह फ्रस्ट्रास शुबमन गिल नगर कोटी मावी के साथ इंडिया अडर 19 बिनिंग टीम का हिस्सा रह चुकी है तो ही इस वर्क इन प्रोग्रेस वर वरी लॉंग टाइंग, वो क्लास ऑफ 2018 की है, अब एकदम से पके हुए क्रिकेटर की तरह खेल रहे हैं पॉइंट नमबर तीन, राजस्तान की पाफले बोलिन की बात करना जरूरी है क्योंकि उन 6 ओवरों में एक चौका, एक चक्ता, आर्चर के दो ओवर बिलकुल खामोश रखा उन्होंने उन बल्लेबाजों को, वानर वैस्टो के हद बिलकुल खुलने नहीं दे, क्या असेस्म पर पहले तीन ओवर डाले उसमें सिरफ छे रख दिया और अगर आप हाइदराबाद की दृष्टी कौन से सोचे तो उन्हें अच्छी तरह पता है कि वानर बैस्टो बाद में आते हैं विल्लियमसन ज्यादा बल्लेबाजी में गहरा ही नहीं तो आप जोखिव उठाना ही कि उतने ही उसके लिए रिस्पॉंसिबल थे जो संराइज हैदराबाद कर रिस्पॉंस था क्योंकि वो जोखिव उठाने के लिए तैयारी नहीं थे चौता पॉइंट हैदराबाद के डेथ बोलिंग का जिख से जरूर करना पड़ेगा चार ओर में आखरी चार ओर में चा अगर भूवी नहीं है तो संबडी है तो तो नहीं हो पारा है नतराजन बहुत अच्छा कर रहे हैं इस ग्रोइंग इन प्लेयर हैं संदीप शर्मा से ज्यादा उमीद्या आप रखते हैं खलील तक तो खैर ओवरी आखरी बचा था तो आपके गंड़ डेथ बोलर वैसे ज तो तीन गेंदे तीन चौके पहले वो दो रिवर्सीप के चौके थे और उसके बाद एक कवर्स की उपर सिपा इस एक शॉट अपर से शॉट अच्छा उसने इच्छान रॉयल्स और गेंडवाजी में बदलाब तो नहीं कर पाएंगे ज्यादा पर बहतर जरूर करनी पड इसलिए नहीं था 18690 क्योंकि एक और बार जॉफरा आर्चा ने वो किया जो अक्सर वो करते हैं चार ओर में एक विकेट लिया लेकिन पहले दो वर उन्होंने खामोश रखा बल्लेबाजों को और वापसी करवाई तो वानर को आउट कर दिया फिर विलियम सुट का कि बोलर जो है मैच दर मैच प्रदर्शन करके आपको देते हैं बैट्समें एक दिन अच्छा कहलता दूसरे दिन आउट हो जाता है और उतना उनका कॉंट्रिबूशन जब जल्दी आउट हो जाते हैं तो मैच पहले हैं और आपके पास गूम्रा जबादा जोफरा अगर इसे गेंदबास हो तो फिर आप 14 मैच दीक रहती है तो उसमें से 10 से 12 मुकाबले आपको कॉंट्रिबूट करके देते हैं ते हैं 20 पर एग यार बोल जालता है कि जोफरा इस वार्ट एंग अगल्से तो बहुत दैदा है पर गेंदबास बहुत कमाल के हैं तीखा उनके बा वहाँ पर उसके बावजूद अगर आप 19 देने के बाद भी चार ओने 25 अन देते हैं तो I mean समझ लीजे की कमाली है All is well, that ends well. रादस्तान रोल्स के लिए तीसरी जीत रहत के सास और हो सकता है कि इस जीत के बाद इनकी कहाने में वो पॉसिटिव ट्विस्ट आ जाए फिलहाल तो सिर्फ 6 पॉइंट है लेकिन आगे और आधहा टोर्नमेंट लीग स्टेज में उनकी लिए बाकि है देखते आगे क्या करता है लेकिन हमें आपर हमारी गाड़े पर थोड़ा सा पॉस लगाना पड़ेगा हो गया हमारा पांच पॉइंट वाला रेव्यू थैंक्स